हाय एवरीवन, और एक नए Vlog में आपका स्वागत है। तो आज हम बात करने वाले हैं fitness के बारे में, और सिर्फ fitness नहीं, रियल fitness जो कि बहुत लोगों को चाहिए लेकिन उन्हें पता नहीं है, और अगर पता भी है तो वो कंफ्यूज्ड है कि fitness का जर्नी कहाँ से स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो मैं आज इस वीडियो में बहुत ही सिंपल टेक्निक्स बताऊंगा जिसको यूज़ करके आप फिट रह सकते हैं, और बहुत सारे मिसकंसेप्शन जो है मैं आज दूर करने वाला हूँ इस वीडियो में। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग और इम्पोर्टेंट रहने वाला है आज के वीडियो। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
1, 2, 3, 4.
तो सबसे पहला मिसकंसेप्शन जो लोगों के दिमाग में है वो ये कि अगर उनको अपना fitness जर्नी स्टार्ट करना है तो उन्हें सबसे पहले जाके जिम का मेंबरशिप ज्वाइन करना है। तो देखिए, ये बिल्कुल भी सच नहीं है। आप बिना जिम जाए भी अच्छा शेप मेंटेन कर सकते हैं आपका बॉडी का और फिट रह सकते हैं। लेकिन अगर आप सोचते हैं कि जिम जाके आप ज़्यादा मोटिवेटेड फील करोगे वर्कआउट करने के लिए, तो ठीक है, आप जाके ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आप फील करते हैं कि मुझे मतलब थोड़ा सा अच्छा मसल डेवलप करना है, एक प्रोफेशनल गाइड चाहिए, ट्रेनर चाहिए मुझे पूरा जर्नी में, fitness जर्नी में, तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं। लेकिन याद रखिए, वो मैंडेटरी नहीं है। वो अगर आप पैशनेट है, आप दिन का 1-2 घंटा दे सकते हैं जिम के लिए, तो डेफिनेटली जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन अगर आपका गोल सिर्फ वेट लॉस करना है, घर पे रह के, अगर आप सोच रहे हैं कि घर पे रह के क्या अगर कर सकता हूँ मैं, तो डेफिनेटली कर सकते हैं। तो उस केस में आपको जिम जाना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। अगर आप इंटरेस्टेड नहीं हैं, घर पे रह के भी आप कर सकते हैं। ठीक है, मैं कुछ सिंपल टेक्निक्स बताऊंगा जो कि आपको डेफिनेटली हेल्प करेंगे। ठीक है, तो अभी सवाल ये उठता है कि फिट रहने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है। देखिए, ये आपको भी शायद पता होगा और सबको पता है कि सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है डाइट। अगर आप बहुत ज़्यादा शुगर खाते हैं, फ्राइड चीज़ें खाते हैं, फ्राइड आइटम्स खाते हैं, तो डेफिनेटली आपके लिए वेट लॉस करना या फिर शेप में आना बहुत मुश्किल होगा। लेकिन और एक चीज़ जो ज़्यादा लोग डिस्कस नहीं करते वो ये कि ओवर ईटिंग नहीं करना है। और मैंने जितना भी देखा है, मतलब मेरे सराउंडिंग के लोगों में, तो एटलीस्ट 90% लोग ओवर ईटिंग करते हैं। ठीक है, और इसीलिए मेजोरिटी लोग, अगर आप अपने सर्कल में भी देखिए, मैं आपको दिखेगा कि मेजोरिटी लोगों का पेट निकला हुआ है। तो वो इसलिए क्योंकि वो जितना खाते हैं, कंज्यूम करते हैं, उतना डाइजेस्ट नहीं कर पाते और यहाँ पेट के साइड में उनका फैट जमता रहता है और उन्हें ये पता भी नहीं है। तो देखिए, मैंने देखा है बहुत से लोगों को जो कि जिनका एज 50 से भी ज़्यादा है, और लेट से अगर हम लंच में राइस खाते हैं तो मैं जितना खाता हूँ उससे 3 गुना ज़्यादा वो खाते हैं। ठीक है, और वो शॉक्ड हो जाते हैं देख के कि मैं इतना कम क्यों खा रहा हूँ। तो मैं कम नहीं खा रहा हूँ, जितना डाइजेस्ट कर सकता हूँ, मेरा बॉडी जितना एक्सेप्ट कर पा रहा है, ज़्यादा स्ट्रेस दिए बिना उतना ही खाता हूँ। लेकिन वो ये नहीं समझते कि वो उनके लिमिट को क्रॉस करके खा रहे हैं, इसलिए उनका पेट निकला हुआ है। वो जवानी में जब वो 25-30 साल के थे जितना खाते थे आज तक उतना ही मेंटेन कर रहे हैं, लेकिन वो ये समझ नहीं पा रहे हैं कि उनका डे टू डे एक्टिविटी और जो मतलब fitness है वो बहुत ज़्यादा रिड्यूस हो चुका है एज के साथ, 50 हो चुका है और ऑब्वियसली डाइजेशन एबिलिटी, डाइजेशन कैपेबिलिटी भी बॉडी का कम हो चुका है। तो वो ये बात नहीं समझते और खाते ही रहते हैं, उतना ही अमाउंट मेंटेन करते रहते हैं। तो आपको पता ही है अगर पेट में अगर चर्बी जमेगा तो बहुत सारी बीमारियाँ हो सकती हैं, डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, ये सब बहुत सारे, ये मतलब डॉक्टर साहब को ज़्यादा समझा सकते हैं, लेकिन आपको इतना तो पता ही होगा, आपको क्या सबको पता है कि मतलब बेली फैट रहना बहुत ही बुरा होता है। और उसका मेन जो एक रीज़न होता है इंडियन लोगों में मैंने स्पेशल देखा है वो ये कि वो ओवर ईटिंग करते हैं और उन्हें पता भी नहीं होता। तो ये एक बहुत प्रॉब्लम है। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना चाहिए कि आप मतलब जितना कंफर्टेबल है खाने में उतना ही खाइए। और अगर लेट से आपको लगता है कि कुछ देर बाद भूख लगने वाला है मुझे 2-3 घंटे के बाद, तो ठीक है, खाना तो हर जगह अवेलेबल है, फिर आप कुछ खा सकते हैं, एक साथ खाने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो ये एक चीज़ है जो आपको ध्यान रखना पड़ेगा अगर आप मतलब फिट रहना चाहते हैं, वेट रिड्यूस करना चाहते हैं या फिर शेप में आना चाहते हैं, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और अगर आप ये ओवर ईटिंग का हैबिट जो है इसको कंट्रोल में रख सकते हैं, उसको पूरा स्टॉप कर सकते हैं, तो आपको खाने में बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगा। जैसे कि मुझे शुगर बिल्कुल भी टच नहीं करना है, मिठाई बिल्कुल नहीं खाना, ये सब आपको करना नहीं पड़ेगा। 10-15 दिन में एक बार कोई ना कोई ओकेजन तो होता है, किसी के शादी में जाना है, बर्थडे पार्टी में जाना है, पार्टी है, ऑफिस का पार्टी, कुछ भी, वहाँ पे ऑब्वियसली डिनर होगा, बहुत सारे आइटम्स हो गए, स्टार्टर, मेन कोर्स, ये सब, तो खाने का मन ज़रूर करेगा, तो ज़रूर खाइए, जब जो मन है खाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 15 दिन में एक बार कोई प्रॉब्लम नहीं है, कुछ वहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे मिठाई नहीं खाना है, ये नहीं खाना है, आप खा सकते हैं। लेकिन अगर आप मतलब नॉर्मल डे, जो नॉर्मल आपका रूटीन है, उसमें से ओवर ईटिंग को माइनस कर दे, तो ये सब आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे फिट होना है मतलब बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करना है, क्योंकि अपने खुशियों के साथ, हैप्पीनेस के साथ बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करके आप fitness जर्नी को कभी एंजॉय ही नहीं कर पाए। आपको बहुत ज़्यादा एक टीडियस टास्क लगेगा। तो ऑलरेडी सबके लाइफ में तो टीडियस टास्क भरे हुए हैं और एक ऐड करके आप खुश नहीं रह पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए। और बहुत से जगह पे आपने देखा होगा कि जो मतलब इंस्ट्रक्शन देते हैं, कोई भी मतलब डाइटिशियन हो गया, कुछ भी मतलब जिम ट्रेनर हो गया, तो वो बोलेंगे कि आपको डिनर जल्दी ख़त्म करना है, 7 बजे 7:30 बजे के अंदर। तो क्या ये ज़रूरी है? बिल्कुल ज़रूरी है, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और मैं समझता हूँ कभी-कभी ये प्रैक्टिकल नहीं हो पाता, इसलिए लोग फॉलो नहीं कर पाते। तो आप एक चीज़ कर सकते हैं कि आप मैक्सिमम 8:30 तक खाना खा लीजिए, ठीक है। तो वो एटलीस्ट 10-10:30 में खाने से तो अच्छा है ही, ठीक है, कि आप 8:30 से खा रहे हैं, 8-8:30 से खा रहे हैं, तो वो एक जो चीज़ है वो बहुत ज़्यादा डिफरेंस लाएगा, आप खुद ही समझ पाओगे। और आपका जो मतलब पेट जो है वो थोड़ा ज़्यादा देर खाली रहेगा, आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा। तो ये तो हो गया मतलब जो बेसिक चीज़ें जो लोग गलत करते हैं उसके बारे में बता लिया। अब अगर आप सोच रहे हैं कि आपको मतलब डेली क्या खाना चाहिए क्या नहीं, तो ये जो लिस्ट है आपको इजीली कहीं पे इंटरनेट में मिल जाएगा, ठीक है। वहाँ पे आपको डिटेल्ड लिस्ट मिल जाएगा, जो कॉमन गलतियाँ हैं, मिसकंसेप्शंस हैं, उनके बारे में मैंने बात कर लिया, जो कि मुझे लगता है लोगों को समझना चाहिए, ठीक है, कि क्या ज़रूरी है क्या ज़रूरी नहीं है, ये उनको समझना चाहिए। तो अभी चलते हैं और एक टॉपिक पे जो कि है, अगर लेट से आप घर पे रह के फिट होना चाहते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, कौन से एक्सरसाइजेस बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और मतलब क्या क्या आपको बहुत इफेक्टिव होगा वेट लॉस करने में भी और फिट रहने में, ये मैं बताने वाला हूँ। तो सबसे पहला इक्विपमेंट जो आपको ख़रीदना चाहिए fitness जर्नी स्टार्ट करने के लिए, तो वो है एक जंप रोप, ठीक है। तो ये आपको कहीं पे भी मिल जाएगा, ऑफलाइन स्पोर्ट्स शॉप में मिल जाएगा, फ्लिपकार्ट, अमेजन, कहीं पे भी मिल जाएगा। और इसको मतलब ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड आपको नहीं करना है, जो कि मतलब बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिलेगा यूट्यूब में जहाँ पे वो दिखाते हैं अलग अलग टाइप के जंप, तो वो सब आप ट्राई मत कीजिए, सब सिर्फ नॉर्मल नॉर्मल वाला ही कीजिए, जंप कीजिए और कोशिश करिए कि एक ही राउंड में आप 30 जंप्स कर सकते हैं। रस्सी पैर में नहीं लगना चाहिए और आपको 30 करना है एटलीस्ट, ठीक है, फिर मतलब एक राउंड में। तो उसके बाद आप स्टार्ट कीजिए 5 राउंड से, अगर 5 राउंड सक्सेसफुली कर लेते हैं, ठीक है, तो बहुत अच्छी बात है। उसके साथ आप राउंड्स इंक्रीज़ करके 6, 7, 10 तक जाइए, 10 काफ़ी होगा। तो ये ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा अगर आपका थोड़ा सा भी प्रैक्टिस हो जाता है। और याद रखिए एक चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है, जूता पहन के करना चाहिए, खाली पैर नहीं करना चाहिए, नहीं तो घुटनों में प्रॉब्लम आने वाला है, करते वक्त भी और बाद में भी, ठीक है। जूता ज़रूर पहनना जिसमें ज़्यादा मतलब जो सोल जो है थोड़ा सा मोटा होगा, कुशन अच्छा होगा, ठीक है, ताकि नीज़ पे ज़्यादा प्रेशर ना पड़े। दूसरा वर्कआउट जो कि बहुत ही इफेक्टिव होता है और सबसे अच्छी बात उसको करने के लिए कोई इक्विपमेंट भी नहीं चाहिए, वो है पुशअप्स और स्क्वाट। ये दोनों आपको ऐड करना पड़ेगा आपको रूटीन में। तो कितना करना है, तो मैं कहूँगा पुशअप्स अच्छे, आप वीडियो देख लीजिए यूट्यूब में कैसे पुशअप्स अच्छे से करते हैं, मैं भी दिखा सकता हूँ, लेकिन आपको मिल जाएगा, तो वो आप देख के कर लीजिए। पुशअप 30 करना है, ठीक है, एक ही राउंड में एक ही बार आप कीजिए 10, तो ऐसे 3 राउंड्स कीजिए पुशअप्स का। तो 10 पुशअप्स 10 स्क्वाट्स, फिर 10 पुशअप 10 स्क्वाट्स, 10 पुशअप 10 स्क्वाट्स, ये टोटल इतना ही करना है एक दिन में, इतना स्टार्ट कीजिए। और आपको लगेगा कि ये तो बहुत कम है, आप आसानी से कर लेंगे। तो आप करके देखिए, फिर आसान है कि मुश्किल है आपको पता चल जाएगा। तो आप डेली 30 पुशअप्स का टारगेट लीजिए और लेट से आप मतलब एक साथ एक राउंड के बाद कर ही नहीं पा रहे, आपको यहाँ बाइसेप्स में शोल्डर में बहुत ज़्यादा दर्द आ रहा है, तो कोई बात नहीं, आप 10 कीजिए, फिर 2-3 घंटा ब्रेक लीजिए, उसके बाद अगर फिर से मतलब आप रिमाइंडर सेट कर लीजिए, आपको फिर से और 10 पुशअप्स करना है, 10 स्क्वाट्स करना है, ऐसे करके पूरा दिन में 30 कीजिए, कोई बात नहीं। सुबह 10 10, फिर दोपहर को 10 10 और शाम को 10 10, ठीक है, 10 पुशअप्स 10 स्क्वाट्स, ये करके देखिए, ये आपको बहुत ज़्यादा मतलब बेटर फील करेगा, क्योंकि यहाँ जो शोल्डर है ये आपको बहुत स्ट्रॉन्ग हो जाएगा और ये स्ट्रॉन्ग होता है तो आपको बहुत ही कॉन्फिडेंट फील होगा, आपका जो चेस्ट एरिया है ये थोड़ा वाइड होगा और मतलब स्ट्रेंथ बढ़ेगा और एब्स में हर जगह आपका स्ट्रेंथ बढ़ेगा और अच्छा लगेगा, आपको लगेगा कि मैं fitness की ओर थोड़ा सा जा रहा हूँ, आपको डेफिनेटली फील होगा इंस्टेंटली, 1-2 दिनों में ही फील होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अभी चलते हैं तीसरा इक्विपमेंट जो आप खरीद के घर में रख सकते हैं, जिसके लिए ज़्यादा स्पेस भी नहीं चाहिए और बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, और वो है एक हैमर, ठीक है। तो ये एक 1.5 kg का हैमर है। तो इसके साथ करना क्या है, तो आप इसको बहुत अलग अलग तरीके से यूज़ करके एक्सरसाइज कर सकते हैं। और एक सिंपल तरीका दिखाता हूँ अभी, वो है ऐसे ही इसको घुमाना, ठीक है। तो इससे आपका रिस्ट बहुत स्ट्रांग होगा और रिस्ट का स्ट्रेंथ बहुत इंपॉर्टेंट होता है और ये आपको पुशअप में भी हेल्प करेगा, ठीक है। और इस छोटे से हैमर को लेके मैं और थोड़े एक्सरसाइज भी दिखाऊंगा, जो कि नॉर्मली एक टायर पे मारना होता है, ठीक है। रिस्ट एक्सरसाइज कीजिए, टायर पे मारिए, और 1.5 kg का है, 2 kg का भी मिलता है आपको, आप किसी भी वेट का ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन 1.5 से कम मत कीजिए क्योंकि 1 kg बहुत ही हल्का होता है, ठीक है। तो ये एक अच्छा इक्विपमेंट हो सकता है एक्सरसाइज के लिए। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट इक्विपमेंट पे, और ये भी एक हैमर है, लेकिन ये एक बड़ा हैमर है, ठीक है। ये एक 5 kg का हैमर है और ये मैंने अमेज़ोन से लिया था। ये आपको 2000 से 2500 के बीच में ही लगेगा और ये पाइथन ब्रांड का है, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं जिसको मतलब जो आपको पसंद आए, जिसका Reviews अच्छा है। तो ये जो बड़ा हैमर है ये दोनों हाथों के साथ यूज़ करना है, ठीक है। इसका भी आप थोड़ा सा ट्यूटोरियल देख लीजिए यूट्यूब में, आपको अच्छे अच्छे एक्सरसाइज मिल जाएंगे, ठीक है। अगर सारे एक्सरसाइज यहाँ पे दिखाऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा होगा, तो मैं बस वही सारी चीज़ें बता रहा हूँ जो कि एक्चुअली में बहुत इफेक्टिव होता है। और मैं ये सब कर रहा हूँ एटलीस्ट 12-15 सालों से, तो मैंने फिगर आउट कर लिया कि क्या क्या एक्चुअली ज़रूरी होता है, तो इसीलिए मैं ये सब शेयर कर रहा हूँ आपके साथ। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट इक्विपमेंट में, लेकिन ये थोड़ा इंटरेस्टिंग है, ये इसके लिए आपको थोड़ा सा अच्छा स्पेस चाहिए, ठीक है। और ये है हमारा नेक्स्ट इक्विपमेंट, ये है एक बड़े साइज़ का टायर। तो ये एक बुलडोज़र का टायर है। नॉर्मली लोग ट्रैक्टर का टायर यूज़ करते हैं, लेकिन ये उससे भी बड़ा है बुलडोज़र का टायर। आप देख ही सकते हैं इसका साइड प्रोफाइल कितना मोटा है। तो ये अराउंड 70 kgs का होगा, ठीक है। और ये एक्चुअली में बहुत भारी है, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये बुलडोज़र का साइन बना हुआ है। तो ये मैंने एक सेकेंड हैंड लिया था और आप भी सेकेंड हैंड ही लीजिए, आपको नया टायर नहीं चाहिए। नया टायर बहुत ही कॉस्टली होता है, 60,000 70,000 ऐसा उसका कॉस्ट होता है, लेकिन इसको मैंने लिया सिर्फ 1,000 रुपीज़ पे, ठीक है। ये एक टायर मुझे मिल गया था, एक पेट्रोल पंप में आपको मिल जाएगा। इसको आप बहुत अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हैं। आप इसके अंदर बैठ के भी बहुत सारे एक्सरसाइजेस कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ नीचे इसके अंदर जाके इसको दोनों हाथों से ऐसे पकड़ के उठा सकते हैं, ये एक अच्छा एक्सरसाइज है। फिर बाहर से भी आप इसको उठा सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक और छोटा टायर यूज़ किया है, अगर आपके पास नहीं है तो एक कुछ भी पत्थर या कुछ भी फ्लैट सरफेस वाला चीज़ रख सकते हैं, लकड़ी कुछ भी। फिर आप यहाँ से पकड़ के भी दोनों हाथों से इसको उठा सकते हैं और ये बहुत ही इफेक्टिव होता है, ठीक है। ये हो गया। फिर और एक दूसरा एक्सरसाइज जो मैंने बोला था छोटे हैमर के साथ आप कर सकते हैं, वो ये कि इस टायर को नॉर्मली जो हिट करना होता है तो वही करना है। ऐसे करके हाथ पूरा घुमा के राउंड करके यहाँ पे आप ज़ोर से हिट करते हैं, जितना आपका स्ट्रेंथ है पूरा यूज़ करके हिट कीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो ये हो गया छोटे हैमर का। फिर ये जो बड़ा हैमर है इसको भी आप इसी तरीके से इसके ऊपर यूज़ कर सकते हैं, दोनों हाथों से घुमा के आप हिट कीजिए। और वो अगर आप करते हैं तो आपको फील होगा कि आपका shoulder, upper body, even abs तक ये इसका स्ट्रेंथ बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। और नॉर्मली अभी बहुत सारे डेस्क जॉब्स ही अवेलेबल है सबके लिए, IT sector हो गया, कुछ भी हो गया, बैंक जॉब हो गया, तो उनको कमर दर्द, ये गर्दन का जो पीछे का एरिया है उसका दर्द, ये सब कॉमन बीमारियां स्टार्ट हो चुका है और ये आगे जाके बढ़ने ही वाला है, आपको भी पता है। तो ये जो सारे एक्सरसाइजेस है ये सारे स्ट्रेंथ देगा आपका बैक को, नेक, ये सब एरियाज़ को बहुत ही स्ट्रॉन्ग करेगा। और ये जो अपर बॉडी है, चेस्ट, ये आपका बहुत ही टाइट होगा, तो आपको मतलब बहुत ही कॉन्फिडेंट फील होगा और अपर बॉडी में बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ आ जाएगा। तो ये सारे जो एक्सरसाइजेस है और इक्विपमेंट्स है बहुत ज़्यादा इफेक्टिव है, बहुत ज़्यादा, और आपको ज़्यादा खर्चा करने की भी ज़रूरत नहीं है। टायर हो गया 1000 रुपये, आपको कितने में मिलता है आप देख लीजिए, 2000 3000, वो भी ठीक है। ये हैमर दोनों को मिला के शायद 3000 से कम है, तो ये हो गया 5000। जंप रोप वो तो 200 रुपये में ही मिल जाएगा। तो टोटल 5000 रुपये भी खर्चा करने की ज़रूरत नहीं है, उससे कम प्राइस में भी आपको ये सारे इक्विपमेंट्स मिल जाएगा। लेकिन एक चीज़ का ध्यान रखिए, ये जो बड़ा टायर है, आप अगर ग्राउंड फ्लोर में रहते हैं तो ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि अगर आप हिट करते हैं बार बार तो फर्स्ट फ्लोर सेकंड फ्लोर में थोड़ा सा प्रेशर आएगा, मतलब फ्लोर पे, और वीक हो सकता है क्योंकि उसके नीचे और एक फ्लोर है। तो ये सारे इक्विपमेंट्स नेसेसरी है, एक्चुअली नेसेसरी और एक्चुअली इफेक्टिव है, ठीक है। और इसके साथ अगर आप कुछ एडिशनल इक्विपमेंट्स चाहते हैं तो आप डम्बल ज़रूर खरीद सकते हैं, वो तो ज़्यादा स्पेस नहीं लेता और बहुत ही इफेक्टिव होता है। केटल बेल आप ले सकते हैं, तो मैं केटल बेल दिखा देता हूँ जिनको नहीं पता है। तो देखिए ये है केटल बेल, ये है 5 kg का और ये 10 kg का। ये भी बहुत ही इफेक्टिव होता है और इसको कैसे यूज़ करना है आप यूट्यूब में थोड़ा एक बार चेक कर लीजिए, आपको अच्छे वीडियोज़ मिल जाएंगे। तो ये सारे इक्विपमेंट्स जो है ये बहुत ही इफेक्टिव होता है आपको fitness जर्नी में आपको फिट रखने के लिए, ठीक है। और ये सब आप घर पे रख सकते हैं और ये ज़्यादा खर्चा भी नहीं करवाने वाला आपका, ठीक है। और एक चीज़ जो आप ले सकते हैं तो वो ये ग्लोव्स खरीद सकते हैं, इससे ग्रिप अच्छा रहेगा और हाथ भी सेफ रहेगा। तो ये भी 200-300 रुपये में अच्छे ब्रांड का मिल जाएगा और अच्छे Reviews दे के ही लीजिए, सस्ता दे के बिल्कुल मत लीजिए, ठीक है, क्योंकि इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ग्लोव्स अगर आप यूज़ करते हैं तो आपको हाथ में फर्स्ट ऑफ ऑल दर्द नहीं होगा, क्योंकि आप लोहा पकड़ने वाले हैं, टायर पकड़ने वाले हैं, बहुत कुछ करने वाले हैं, तो डेफिनेटली ये ग्लोव्स प्रोटेक्शन देता है, ठीक है। और आज इस वीडियो में बस इतना ही। तो मैंने कवर करने की कोशिश की कि फिट रहने के लिए एक्चुअली क्या चाहिए, ठीक है, और मिसकंसेप्शंस मैंने दूर दूर करने की कोशिश की। और एक इम्पोर्टेंट चीज़ जो मुझे लगता है आपको ध्यान रखना चाहिए और वो मैं फिर से रिपीट करता हूँ, ओवर ईटिंग बिल्कुल ना करें। मैक्सिमम लोग करते हैं और उन्हें पता भी नहीं है। तो नेक्स्ट टाइम जब भी आप किसी ऐसे इंसान से मिलेंगे जिनका बॉडी नॉर्मल शेप में है, मतलब ऐसे मोटा नहीं लग रहे हैं, मतलब टांगे हाथ ये सब नॉर्मल है, सिर्फ पेट बहुत ज़्यादा निकला हुआ है, तो याद रखिए वो ओवर ईटिंग कर रहे हैं या फिर खाने के साथ पानी बहुत ज़्यादा पी रहे हैं। तो डेफिनेटली इनमें से कुछ या फिर ये सारे ही चीज़ें कर रहे हैं, इसलिए उनका शेप, बॉडी का शेप ऐसा है और उनको पता भी नहीं है क्योंकि वो एक हैबिट बन चुका है। तो हैबिट्स चेंज करना मुश्किल होता है, इसलिए ध्यान रखें कौन सा हैबिट आप मतलब सबकॉन्शियसली मतलब पकड़ रहे हैं, तो वो आपको मतलब बहुत प्रॉब्लम देने वाला है, ठीक है। तो ये हो गया और सारे इक्विपमेंट्स के बारे में मैंने बता दिया, ठीक है। तो I hope ये जो वीडियो है आपको हेल्पफुल लगा होगा, इम्पोर्टेंट लगा होगा, और अगर आपने एंजॉय किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए दूसरे लोगों के साथ। मिलता हूँ अगली बार एक नए Vlog में। Thank you for watching, bye, take care.
Wanna hear you go.